नमुश्कार मिना नाम है विवेक शर्मा और आप मुझे देख रहे हैं आज सुबह से from GU Year End Review इस मीटिंग से जो की हो रही है मुंबई में बड़े जाने माने ओंकॉलोजिस्ट आये हैं या पे देश भर के और हमारे साथ हैं डॉक्टर अधियति अगरवाल डॉक्टर अधित एक साल 2022 में नया हुआ है जियू कैंसर में उसके बारे में बात कर रहे हैं हमने प्रॉस्टेट कैंसर के बारे में बात करी हमने किड्नी कैंसर के बारे में बात करी और कल हम ब्लाडर कैंसर के बारे में बात करेंगे तो लास्ट एक साल में जो जो चीजे नई हुई हैं जो ह हम यूज करते हैं जब हमें सिरफ प्रोस्टेट को रेडियेशन देना है कुछ सिलेक्ट ग्रूप अफ पेशिंट्स में जो फेवरिबल है उनमें दे सकते हैं या नहीं कितना बेनिफिशिल है इक्विलेंट है या नहीं आउटकम्स इस बारे में बात करी इस भी आर्टी इस टिरियो टैक्टिक बॉडी रेडियेशन थेरपी यहां पर हम बहुत हाई डोस रेडियेशन एक सिटिंग में देते हैं उसका फाइदा यह होता है कि ट्यूमर को जादा डोस एक बार में मिलती है number of sittings कम हो जाती है तो patient को कम visits करना पड़ता है treatment जल्दी खतम हो जाता है so what we want to understand is and that is what we were discussing कि is it equivalent to giving the conventional form of radiation जो की usually 5-6 हफते चलती है जहां patient को 25-28 बार hospital आना पड़ता है अमेजिंग इसलिए हम सब कहते हैं कि इस तरह की medical conferences होना बहुत जरूरी है और इनका आप तक पहुंचना भी बहुत जरूरी है so that आपको पता चलता रहे कि भाई चल क्या रहा है यह थे डॉक्टर अधिती अगर्वाल मेरे यानि विवेक शर्मा के साथ तैंक यू सो मुच लोग साब